हेलो गाइज, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं त्यागी जी टेक्निकल। तो गाइज, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने वर्डप्रेस ब्लॉग को Pinterest में कैसे वेरीफाई कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़, पहले मैं आपको Pinterest के बारे में बता देता हूँ। Pinterest क्या है? Pinterest एक वेबसाइट है जिस पर लोग बहुत सारी इमेजेस वगैरह शेयर करते हैं और इस वेबसाइट पर बहुत सारा ट्रैफिक आता है। तो ये काफ़ी अच्छी वेबसाइट है ट्रैफिक गेन करने के लिए। अगर आपकी वेबसाइट में इमेजेस हैं या आप कोई ऐसी वेबसाइट चलाते हैं जिसमें आप इमेजेस अपलोड करते हैं तो Pinterest बेस्ट वेबसाइट है इमेज शेयर करने के लिए और Pinterest के थ्रू ट्रैफिक गेन करने के लिए। ठीक है, तो गाइज़ एक क्वेश्चन ये है कि आपको अपनी वेबसाइट Pinterest में वेरीफाई करनी ही क्यों है, तो मैं उसका बता देता हूँ। अगर आप Pinterest में अपनी वेबसाइट को वेरीफाई कर लेते हैं तो उसमें काफ़ी सारे नए टूल्स आपको मिल जाते हैं, जैसे कि एनालिटिक्स वगैरह, और आप अपने Pinterest में एड्स वगैरह चला सकते हैं। ठीक है, और एनालिटिक्स में सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि कितने विजिटर आपकी इमेजेस चेक कर रहे हैं, कहाँ कहाँ कौन कौन सी इमेजेस से आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक आ रहा है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप वहाँ से देख सकते हैं। और एड्स वगैरह अगर आपको Pinterest पे चलाने हैं तो वो भी सारे टूल्स उसमें मिल जाएंगे। तो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इसको वेरीफाई कर सकते हैं। तो गाइज़, इसको वेरीफाई करने के लिए इसमें दो तरीके हैं। आपको जो है अपना अकाउंट, जो आपका Pinterest का अकाउंट है, उसको बिजनेस अकाउंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, अगर आपके पास अकाउंट नहीं है, आप पहली बार Pinterest यूज़ कर रहे हैं, तो आप नया अकाउंट बना सकते हैं। नया नया अकाउंट कैसे बनता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज़, ये मैंने Pinterest की वेबसाइट ओपन कर ली और ये साइन अप पेज है। ठीक है, तो आप यहाँ से गूगल कंटिन्यू विद गूगल से अपने जीमेल आईडी से लॉगिन करके अपना Pinterest का अकाउंट बना सकते हैं। अब मैं बताता हूँ कि आपका अकाउंट बन, बना हुआ है ऑलरेडी या आपने इस तरीके से बनाया है, इसके बाद आप इस अकाउंट को बिजनेस अकाउंट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो गाइज़ देखिए, ये Pinterest की मैंने वेबसाइट ओपन कर ली है और इसमें मैंने लॉगिन कर लिया है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, साइड में ऑप्शन आएगा, यहाँ पर मेरी प्रोफाइल का पिक्चर है, तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा add a free business account, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। तो गाइज़ यहाँ पर ऑप्शन आएगा ये क्रिएट ए बिजनेस अकाउंट का। ठीक है, यहाँ पर ये हम बिजनेस अकाउंट के क्या-क्या फ़ायदे हैं ये बता रहा है कि आप एड्स वगैरह चला सकते हैं, एनालिटिक्स देख सकते हैं और share more ideas on Pinterest. तो मैं गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर दूंगा। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद देखिए ये पूछेगा what is the name of your business और ब्रांड। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपका जो भी वेबसाइट है आप उसके बारे में यहाँ पर डिटेल्स भर दीजिए। जैसे मैं अपने बिजनेस का नाम लिख देता हूँ, जो मेरी वेबसाइट का नाम है वही मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे त्यागी जी टेक्निकल डाल दिया है, यही मेरी वेबसाइट का नाम है। Do you have a website? हाँ, हमारी वेबसाइट है, तो मैं यस कर दूंगा और यहाँ पे अपने वेबसाइट का यूआरएल डाल दूंगा।
तो मैंने यहाँ पे अपनी वेबसाइट का यूआरएल डाल दिया है। कंट्री आप चूज़ कर लीजिए, लैंग्वेज आप चूज़ कर लीजिए। यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर आएगा ऑप्शन डिस्क्राइब योर ब्रांड, तो what's the focus of your brand. तो यहाँ पर हम चेक कर लेंगे हमारा जो वेबसाइट है वो किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो हमारा एजुकेशन से रिलेटेड है। हम जो है मैं अपनी वेबसाइट पर वर्डप्रेस वगैरह सिखाता हूँ, तो आपकी जो भी वेबसाइट हो उससे रिलेटेड आप कैटेगरी यहाँ पे चूज़ कर लीजिए। आप फिर हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये सारे ऑप्शन आ जाएंगे कि आप कौन हैं, ब्लॉगर हैं, कंज्यूमर गुड्स, प्रोडक्ट सर्विस हैं, क्या चीज़ है। तो मैं तो ब्लॉगर हूँ, तो मैं यहाँ ब्लॉगर पे क्लिक कर दूँगा। आप अपने हिसाब से जो भी आपका ब्रांड है उसके हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद पूछेगा ये would you ever be interested in running ads on Pinterest, यानी कि आपको Pinterest पे ऐड लगाने हैं या कहीं उसके बारे में पूछ रहे हैं, ठीक है। तो अभी तो मैं कोई प्लानिंग का नहीं है, तो no I am not planning to advertise, अभी तो मेरा कोई प्लान नहीं है। अगर आपको कोई प्लान है Pinterest पे एड्स वगैरह चलाने का तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर मैं इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा और उसके बाद ये ऑप्शन आ जाएगा where would you like to start, आप कैसे चालू करना चाहते हैं, मतलब कैसे शुरू करना चाहते हैं अपना बिजनेस अकाउंट। तो तीन चार ऑप्शंस है इसमें कि अपनी प्रोफाइल को बना लीजिए, ग्रो योर ऑडियंस और शेयर आइडियाज़, ठीक है। ऐसे करके तीन चार ऑप्शंस आएंगे। तो जैसे कि मैं यहाँ पे शोकेज योर ब्रांड को मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरी सारी मतलब प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। तो इसमें सारी डिटेल्स आप भर सकते हैं कि आपका ब्रांड, आपकी जो वेबसाइट है वो किससे रिलेटेड है, ठीक है। लेकिन अब मुझे क्या काम करना है, मुझे तो अपनी वेबसाइट को वेरीफाई करना है Pinterest में, तो वो कैसे करूँगा। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आएगा क्लेम का, तो मैं यहाँ क्लेम पे क्लिक करूँगा। क्लेम पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा आपको, ये मेरी वेबसाइट आ गई यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पे क्लेम का बटन आ गया, तो मैं क्लेम पे क्लिक करूँगा। इसके बाद हमें दो ऑप्शन मिल जाएंगे, पिक क्लेम ऑप्शन, ठीक है, add H T M L tag, upload H T M L file. तो मैं add H T M L tag पे क्लिक करूँगा और मुझे ये H T M L tag मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद हम जाते हैं अपनी वर्डप्रेस की वेबसाइट में। तो ये मेरी Tyagi ji technical dot com मेरी वेबसाइट है और मुझे इसको Pinterest पे वेरीफाई करना है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं डैशबोर्ड में जाऊँगा। देखिए मैं अपने डैशबोर्ड में आ गया हूँ। अब वो हमें एच टी एम एल टैग को लगाने के दो तीन तरीके हैं। तो सबसे पहला तरीका तो ये है, अगर आप S E O Yoast, Yoast S E O जो प्लगइन है एस ई ओ का, अगर आप उसको यूज़ करते हैं तो उससे बहुत सिंपल है, आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं सबसे पहले उसी तरीके से बताऊंगा। तो मैं एस ई ओ योस्ट कर लेता हूँ। अगर आपके एस ई ओ योस्ट प्लगइन नहीं है तो आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। प्लगइन्स में जाएँ, ऐड न्यू पे क्लिक करें। तो गाइज़ ये प्लगइन है योस्ट एस ई ओ। अगर आपके पास ये प्लगइन नहीं है तो आप यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए इसको, ठीक है। मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं यहाँ से देखिए यहाँ पे अपने नीचे जाऊँगा ऑप्शन में, डैशबोर्ड में एस ई ओ का मुझे ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे मैं जाऊँगा सोशल में, सोशल पे मैं क्लिक करता हूँ।
सोशल पे क्लिक करूँगा तो मुझे ये सारे ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे मेरे। तो यहाँ पे Pinterest का ऑप्शन आएगा, ठीक है। मैं Pinterest पे क्लिक करूँगा तो गाइज ये पेज ओपन हो जाएगा Pinterest सेटिंग का। तो यहाँ पे लिखा है to confirm your site with Pinterest add the meta tag here. तो हमने जो Pinterest की वेबसाइट से यानी कि ये वाला जो हमने H T M L tag copy किया था, तो हम इसको यहाँ, यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। पेस्ट करने के बाद में हम यहाँ सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे। अब ये हमने जो है कोड जो है H T M L tag यहाँ पे डाल दिया है। दूसरा तरीका एक और मैं बताता हूँ आपको। दूसरा तरीका ये है कि आप जो है एक प्लगइन और दूसरा इंस्टॉल कर लीजिए। तो गाइज़ आप एक प्लगइन सर्च कर लीजिए हेडर फुटर कोड, ठीक है। हेडर फुटर कोड अगर आप सर्च करेंगे तो आपको एक प्लगइन दिखाई देगा हेडर फुटर मैनेजर, ठीक है। ये जो प्लगइन है आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। अब ये इंस्टॉल हो चुका है, मैं इसको एक्टिव कर लेता हूँ। तो ये प्लगइन मेरा इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मेरे ऑल प्लगइन्स में जाएंगे हम, प्लगइन्स, प्लगइन्स में जाके ऑल इंस्टॉल्ड प्लगइन्स में हम जाएंगे तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा हेडर फुटर कोड मैनेजर। तो मैं यहाँ सेटिंग्स में जाऊँगा। सेटिंग्स में जाने के बाद मैं जो है यहाँ पर ऐड न्यू स्निपेट यहाँ पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए ऐड न्यू स्निपेट ये एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो हम जो है यहाँ से अपना H T M L tag जो है यहाँ से लाए हैं, इसको यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पर जो है इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। पेस्ट करने के बाद इसको सेव कर देंगे, ठीक है। तो हमारा ये हेडर में लग गया है और ये कोड हमने यहाँ पर सेव कर दिया है, ठीक है। इसके बाद हम जो है अपनी Pinterest की वेबसाइट में जाएंगे। ये हमारी Pinterest की वेबसाइट है और मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है, और सबमिट पे क्लिक कर दूंगा। तो ये इंस्टेंटली हो जाता है। अब हम इसको रिफ़्रेश करके एक बार चेक कर लेंगे। तो गाइस देखिए जैसे ही मैंने रिफ़्रेश करा तो देखिए हमारी वेबसाइट यहाँ पर वेरीफाइड हो गई है। तो आप इस तरीके से अपनी जो वेबसाइट है Pinterest में वेरीफाई कर सकते हैं। और इसके जो फ़ायदे हैं वो बताता हूँ। यहाँ पे एनालिटिक्स मिल गया हमें। अब हम एनालिटिक्स में जाकर ओवरव्यू पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो हमें सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी। अभी तो यहाँ ज़ीरो है क्योंकि हमारा ये नया अकाउंट है, लेकिन आपको जितने भी आपके पिन्स होंगे यहाँ पे, आपकी जो इमेजेस हैं उसका सारा डेटा होगा कि उस पर कितने विजिटर्स आ रहे हैं, कौन-कौन सी लोकेशन से आ रहे हैं, ठीक है। ये सारी डेटा आप यहाँ से एनालिस कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो आई होप गाइस आपको अपनी वेबसाइट को Pinterest में वेरीफाई करना आ गया होगा और एक बिजनेस अकाउंट के थ्रू एनालिटिक्स वगैरह के टूल्स को भी एक्सेस करना आ गया होगा। तो आई होप गाइस आपको वीडियो मेरा ये पसंद आया होगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे के जो मैं वीडियोज़ डालूँ उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।